नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे खास प्रोग्राम सूपर स्टार स्पेशल में इस प्रोग्राम में हम आग को बताते हैं भोजपुरी के सूपर स्टार से जोड़ी हर वो थाजा खबरे जो आग के लिए जानी है बेहर ज़रूरी और आज ऐसी ही कुछ चुनि इंदा खबरे हम लेकर आए हैं जिनमें पहली खबर जुड़ी है भोशपुरी की यूवा स्टार क्वीन और गाईकी की मिशा निशादूवे सबसे बीजी अभनेत्रियों में से एक बन कर सामने आई हैं निशादूवे अभी तक उनके गानों से आप लोग मद्वोश होते आए हैं मंत्र मुग्द होते हैं लेकिन अब आगे आने वाले दिनों में निशादूवे की कई सारी फिल्में भी आपको देखने को मिलने वाली हैं क्योंकि लगाता निशादूवे ने तीन फिल्मों को एक साथ शूट किया है और इनका फेवरेट गाना हाल ही में सनी पर फिल्म आया गया जानते हैं क्यों क्योंकि निशादूवे के पास इतना समय ही नहीं था कि वो अपने ही फिल्म के अपना फेवरेट गाना शूट कर पाएं अब इधर उनके तीन-तेन फिल्मों की शूटिंग उधर गानों की रिकॉर्डिंग और तीसरे में उनका स्टे इतनी सारी फिल्मों की शूटिंग निशा करेंगी तो जाहिर सी बात है उनके पास समय की कमी तो पड़ेगी ही और इसी कमी की वज़े से निशा को अपना एक सौंग छोड़ना पड़ा है आपकी जानकारी के लिए बता दें कि निशा दूबे की फिल्म में आलो के साथ निशा का एक डूइट सौंग था और उसी दिन निशा को स्टेज प्रोग्राम में भी जाना था लेकिन निशा के पास समय की बहुत कमी थी और इस कारण उनका फेवरिट गाना भोजपुरी की सनी लियोन यानी सनी सिंग पर फल्माया गया वेल निशा की इस व्यस्तता को देखकर ये कहना गलत नहीं होगा के साल आने वाले दिनों में निशा की ही कई सारी फल्मे दर्चकों को देखने को मिलने वाली है तो भाई यहां कई ऐसे सितारे हैं जिनको काम ही नहीं मिलता वो काम के लिए इदर उदर भटकते हैं और एक है निशा दूबे जिनके पास काम इतना जादा है और समय इतना कम है कि इनके बदले का काम किसी और को करना पड़ रहा है वेल बढ़ते हैं आगे जान लेते हैं अगली खबर जो जुड़ी है beauty queen काजल रागवानी से काजल रागवानी की खूबसूरती देखकर हर कोई पागल हो जाता है हर कोई उनका दिवाना हो जाता है लेकिन अब उनकी body देखकर भी हर कोई हैरान है six app के साथ काजल बड़े खूबसूरत अंदाज में दबंग सरकार की shooting में नजर आई है हाल ही में इस दबंग सरकार के एक promotional song की shooting का कुछ photo shoot सामने आये है जिसमें काजल रागवानी की खूबसूरती से जादा लोगों के नजरे उनके apps पर दिखाए दी क्योंकि काजल रागवानी अब तक बड़ी कोमल और नाजो कली के रूप में फिल्मों में नजर आई है एक प्रेमिका के रूप में एक बेटी के रूप में नजर आई है बीच में उन्होंने अपना मुटापा भी बहुत गेन कर लिया था लेकिन अब मुटापे की कम करने के बाद सिख सैप के साथ काजल दिखाई दी हैं जो अभी तक शायद ही किसी भोजपुरी हिरोइन में दिखाई दिया हो तो काजल रागवानी की खूपसूरत अभिने त्री काजल रागवानी की हाल ही में एक तस्वीर बड़ी तीजी से शोशल मीडिया पर वाइरल हो रह जरूर कुछ खास है जानते हैं क्यों क्योंकि काजल की दबंग सरकार के सेट से वाइरल हुई इस तस्वीर में काजल की बोड़ी देख कर हर कोई हरान है जी हाँ काजल रागवानी ने इस फिल्म में एक प्रोमोशनल सॉंग किया है और उस प्रोमोशनल सॉंग के लिए ही उन्होंने लेंगे और चोली का गेट अप लिया था जहां फोटो शूट के दौरान काजल अपने एप्स फ्लॉंट करती नज़र आई देखी पा रही होंगे आप सब इस रिपोर्ट में कि काजल का जिम में बहाया हुआ पसीना अब साफ नज़र आ रहा है और काजल की बोडी भी सबसे अलग नज़र आ रही है वेल काजल ने खुद को मैंटेन किया किस लिए है क्या उनकी कोई फिल्म आने वाली है या फिर काजल किसी फीमिल बोडी बिल्डर से इंस्पायर हो रही है ये तो वही जाने लेकिन काजल ने अपने इस फोटो शूट से बागी की सारी हिरोईनों को पीछे छोड़ दिया ह तो काजल राधवाने की बोडी और खुबसूरती के साथ ही एक खुशखबरी और देंगे कि क्या जो जिसको भी इंतजार था किसारी है और काजल की फिल्म का वो मैं सहरा बान के आऊंगा देख सकता है फिल्म रिलीज हो चुकी है यूट्यूब पर पूरी फिल्म रिलीज कर दिया जा रहा है लेकिन कौन से चैनल पर और कब रिलीज हो रही है यह फिल्म इसकी जानकारी हम आपके लिए लिकराए हैं देखे सरकार राज इंडिया वोसिस पाकिस्तान जो ऐसे सूपर हिट मूवी दे चुकी अनील काबरा की एक और सूपर दूपर हिट भोजपुर मैं सहरा बांद के आउंगा अजल्द ही यूट्यूपर रिलीज होगी ये जानकारी खोदेनील काबरा ने इसले हम जल्द ही व्यापर के आउगा को यूम्बाई में या भिहार में सभी दर्शिकों में ऐसे दर्शिकों ने अनील कापरा की माने तो फिल्म में सहरबान के आऊंगा यूट्यूब पर भी दमाल मचा देगी परिवार और परिवेश की जलक दिखाती इस फिल्म को दर्शकों का बहुत प्यार मिला और उमीद है कि आगे भी मिलेगा अनील कापरा का कहना है कि उन्हें ऐसी फिल्म में करना अच्छा लगता है जो लोगों को पसंद आएं और वे उससे बार बार देखें हलाकि भोजपुरी फिल्मों पर अर्शलीलता के लगते आरोप के कारण लोग परिवार के साथ फिल्म नहीं देख पाते लेकिन उन्हें ऐसी फिल्मों को बनाने में मज़ा आता है जिसे पूरा परिवार एक साथ बैट कर देख सके अनील काबरा ऐसी फिल्मों को प्रमोड भी करते हैं बता दें कि अनील काबरा राजस्थान से हैं उन्होंने अत्तक कई हिंदी फिल्मों का भी निर्मान किया है लेकिन भोजपुरी के प्रती उनका प्रेम और इनकी लोग प्रियता ने अनील काबरा को आकरशित किया है यही वजय है कि वे अब इक और बोजपुरी फिर्म को प्रोड्यूस कर रहे हैं जिसका नाम है निरहुआ चलल लंदन इस फिल्म की शूटिंग भारत इंग्लेंड समीत का याने देशों में की गई है अनील काब्रा इंडिया एकॉमर्स कंपनी के मालिक भी है जो फिल्म निर्मान किरन यादव सुमन जाग गोपाल राय ये तमाम खबरें आपने पूरे दिन कहीं और से भी सुनी होगी लेकिन अब जो हम खबर आपको बताने जा रही है वो खबर बहुत धहरानी जनक है और बहुत खास है क्योंकि हाल ही में इंडोस्री के दो कलाकारों नहीं एक दूसरे ते शादी कर ली है और साथ फेरे करके बन चुके हैं एक दूसरे से शादी के बंधन में जानते हैं ये नहीं जोड़ी कौन है नहीं जानते तो चलिए हम बता देते हैं नाम है रुपेशार बाबू और हिरोईन का नाम है रंगोली पांडे दोनों की शादी की तस्वीरे सभी की आँखे हैरान है किसी को अपने आँखों पर भरोसा ही नहीं हुआ कि दोनों शादी कैसे कर ली और कब कर ली तो जिनको भी हैरानी हुई है और जिनको भी यकिन नहीं हुआ है उनके लिए एक खुशकबरी और है कि ये शादी सिर्फ फल्मी है कोई शादी रियल में नहीं हुई है वह अलग बात है कि रिल में भी आजकल भोजपुरी फिल्मों में बड़े रीती रिवादों के साथ शादी की जाती है लोगों को रिज़ाने के लिए लेकिन ये शादी करते समय दर्श को भी ऐसा लगता है कि दोनों शादी के बंदर में बढ़ चुके हैं रुपेश आर बाबू रंगोली पांडे के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ है अब इनके तस्वीरों को देखकर लोग ये ना समझ बैटे के दोलों शादी शुदा हैं तो इसलिए हम इसी जोडी से इसी नई जोडी से जोडी एक खास ख़बर लेकर आए हैं आपके लिए देखे खबर भोजी वोट से है कि अभिनेत्या रुपेश आर बाबू ने रंगोली पांडे से शादी कर ली है उनकी शादी की तस्वीरे वाइरल होने के बाद इंडोस्री में भी इस बात की खूब चर्चाय हो रही है और लोगों ने उन्हीं शादी की बधाईयां भी देनी नजर आ रहा है वैसे ये पूरा मामला फिल्म है और रुपेश आर बाबू ने ओन स्क्रीन अपनी शादी रंगोली पांडे के साथ रचाई है हम बात कर रहे हैं नर्देशक डीके आजाद की हिंदी फिल्म अभिशब गूंघट समाज की समविदन शील मुद्दो पर अध हारित है जिसकी शूटिंग मोतिहारी में समाथ हो चुकी है इसमें दोनों एक दूसरे के फेरे और अन्य रश्मों को निभाते नजर आ रहे हैं तो वहीं जब हमने इस बारे में रुपेश आर बाबू से पूछा तो उन्होंने हसते हुए कहा कि असल में मैंने कभी शादी का फैसला नहीं किया है लेकिन अपनी हिंदी फल्म अभी शब्त गूंगट मेरा किरदार ही ऐसा है इसको लेकर मैं उठसाहिद भी हूँ रुपेश आर बाबू कहते हैं कि फल्म अभी शब्त गूंगट समाजिक मुद्दों को उठाते हुए दर्शकों को इंटर्टेन भी करेगी बिहार में इंडिनों राजिस सरकार ने दहेच प्रता के खिलाफ मुहीन चला रखी है फिल्म में उस मुद्दे को भी प्रमुकता से उठाया गया है फिल्म की कहानी गाओं के परिवेश में है इसलिए इसकी शूटिंग मोतिहारी में की गई है अब इसके पोस्ट इतना सुगाही है कि लोगों को इससे कनेक्ट करना मुश्किल नहीं होगा फिल्म के गाने भी बहुत जोड़दार और कंप्रिये हैं जो लोगों को यकीनन पसंद आएंगे फिल्म के प्रचारक संजेबूशन पतियाला है तो यह थी आज भोशपुरी के सूपर स्टार से जुड़ी कुछ ताजा खबरे अगली बार फिर मिलेंगे ऐसे ही सुपर स्टार से जुड़ी कुछ और ताजा तरी इन खबरों के साथ लेकिन तबता के लिए आप हमें दीजेए इजाज़त नमस्कार नेक्स्ट नाइन न्यूज भोशपुरिया के सब्सक्राइब करी अलेटेस्ट अपडेट खातिर बेल के आइकन वाला बटन दबाई